दोस्तों आप देख रहे हैं सॉल्यूशन आठवें चैप्टर का प्रश्न बैंक का, जिसमें डी और एफ एलिमेंट हैं आपके उस क्वेश्चन पेपर का। तो चलिए देखते हैं इसका pdf हम इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे। इससे पहले हमने चैप्टर वन टू चैप्टर सेवन आपके कंप्लीट करा दिए हैं, तो उनको देख लीजिएगा, जिसकी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। तो पहला क्वेश्चन है, संक्रमक तत्व एक्स का प्लस तीन ऑक्सीकरण अवस्था में इलेक्ट्रॉनिक विन्यास A R three D five है, इसका परमाणु क्रमांक क्या है? तो इसका परमाणु क्रमांक आपको बताना था, तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ख, यानी कि ट्वेंटी सिक्स। इसके बाद में दूसरा क्वेश्चन पूछा गया आपसे, एक्टिनाइड श्रेणी में चौदह तत्व हैं, निम्न में से कौन सा तत्व इस श्रेणी का नहीं है? तो यहाँ पे टी एम जो है ये आपका इस श्रेणी का तत्व नहीं है, एफ एम है आपका, एन पी है और यू, ये सारे तत्व इस श्रेणी के हैं। अगर आपको कोई क्वेश्चन में डाउट लगता है या फिर आपको सोल्यूशन गलत लगता है तो उसका रिप्लाई ज़रूर करें हमें। इसके बाद में क्वेश्चन नंबर थर्ड पूछा गया आपसे, जल में रंगहीन है, तो जल में रंगहीन क्या है? तो वो जल में रंगहीन है S C three plus ion, या प्लस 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 बोल सकते हैं तीन बार। इसके बाद में संक्रामक धातु अधिकतर होती हैं, तो ये दोनों इसमें होती हैं, प्रतिचुंबकीय भी होती है और अनुचुंबकीय भी होती हैं, दोनों होती हैं, ठीक है। इसके बाद में निम्नलिखित में से सर्वाधिक प्रतिवर्ती संयोजकता दर्शाता है, कौन सा दर्शाता है? तो सी ओ जो है ये आपका दर्शाता है सर्वाधिक प्रतियो-, प्रतिवर्ती संयोजकता। इसके बाद में F E plus two ion के युग्मित ई की संख्या यानी इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है? तो इसमें चार इलेक्ट्रॉनों की संख्या है इसका। इसके बाद में रिक्त स्थानों की पूर्ति करना है आपको, तो यहाँ पर आपसे पूछा गया है परमाणु क्रमांक में वृद्धि के साथ त्रियोजी धनायकों का आकार क्रमशः घटता जाता है और जेड एन केवल प्लस टू ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करता है। एफ ब्लॉक संक्रमण के तत्व आंतर संक्रमण तत्व कहलाते हैं, ठीक है। इसके बाद में अंत-, अंतर संक्रमण तत्वों का सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास N minus two into F to the power one to fourteen यानी one minus fourteen comma N minus one into D की power one minus five and N S का स्क्वायर, ये वाला फॉर्मूला होता है, आप इसको नोट कर लें। इसके बाद में संक्रमण धातुओं के आयन प्लस टू होते हैं, टू प्लस होते हैं। अगर इसमें आपको थोड़ा डाउट लगे तो आप ज़रूर हमें बताइएगा। उसके बाद में संक्रमण धातुएं उच्चतम व न्यूनतम ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करती हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसकी बात करते हैं हम, तो यहाँ पूछा गया है सही जोड़ियाँ आपको बनानी है। तो सिक्का धातु कौन सा है? तो कॉपर और सिल्वर गोल्ड है। इसके बाद में दुर्लभ मृदा तत्व जो है एफ ब्लॉक के होते हैं, ये सभी के निशान लगा रखे हैं। मिश्र धातु जो है लैंथेनाइड धातु प्लस आयन है, और F E S O four और सेवन एस टू ओ ये जो है हल्का हरा हो जाता है जब इसको आप मिलाते हैं।
और रंगहीन और प्रतिचुंबकीय जो है वो जेड एन प्लस टू है और सभी रेडियोधर्मी जो हैं वो एक्टिनाइड्स है। तो इस तरह से इसका सोल्यूशन है। अब आ जाइए नेक्स्ट जो चौथा क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। तो एक शब्द दिया, एक वाक्य में आपको उत्तर देना है। तो सी यू प्लस और सी यू टू प्लस में कौन सा आयन रंगीन है? तो आपका सी यू प्लस जो आयन है वो रंगहीन है। इसके बाद में दूसरा क्वेश्चन पूछा गया, लेंथेनम की कौन सी ऑक्सीकरण ऑक्सीकरण अवस्था अधिक स्थायी होती है? तो प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था अधिक स्थायी होती है। एफ ई प्लस थ्री में युग्मित इलेक्ट्रॉनों की अधिकतम संख्या कितनी होगी? तो इतनी फाइव होगी। और क्रोमिनल, क्रोमिल क्लोराइड परीक्षण में प्रयुक्त ऑक्सीकारक का नाम आपको बताना है, तो उसका नाम है K two C R two O seven. इसके बाद में आपको बताना है डी ब्लॉक के तत्वों में जेड एन परिवर्तित संयोजकता प्रदर्शित नहीं करता, क्यों? क्योंकि जो पूर्ण पूरित डी कक्ष है वो उसमें है, ठीक है। उसके बाद में आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो पूछा गया छठा आपका, H G C L two तथा के आई का क्षारीय विलयन क्या कहलाता है? तो उसको बोलते हैं नेसरल अभिकर्मक, नेसरल नेसलर अभिकर अभिकर्मक। इसके बाद में आपका नेक्स्ट जो क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं, सत्य सत्य की जांच करनी है आपको। तो इसमें पूछा गया आपको अंतिम इलेक्ट्रॉन फोर एफ उपकोष में प्रवेश करने वाला तत्व लेंथेनाइड होता है, तो ये सत्य वचन है। इसके बाद में पी ब्लॉक के तत्व संक्रमण तत्व कहलाते हैं, ये भी सही है। और के एम एन ओ फोर में एम एन संक्रमण तत्व है, जब ये इससे मिल जाता है तो संक्रमण तत्व नहीं रह जाता, असत्य है। और इसके बाद में वैसे तो एम एन संक्रमण तत्व है, लेकिन अगर के एम एन ओ फोर के साथ ये साझा हो रहा है तो इसमें नहीं होगा। और K two C R two O seven एक ऑक्सीकारक पदार्थ है, तो ये भी आपका सत्य है। और V two O five oxide क्षारीय होता है, तो यह सत्य है, क्षारीय नहीं होता, अम्लीय होता है। और कॉपर का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जो है three D nine D S two, three D nine S की पावर टू होती है, तो यह असत्य है, ये नहीं होता इसका। तो ये था आपका चैप्टर नंबर जो एट है उसका सोल्यूशन आपने देख लिया होगा। इन सभी की pdf लिंक और सारे Solutions का जो playlist है हमने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है, तो वहाँ से आप देख सकते हैं। और कोई भी आपको डाउट है तो कमेंट करना ना भूलें। अगर कोई आंसर आपको गलत लगता है तो हमें सजेशन ज़रूर दे सकते हैं, बट हमारी तरफ से पूरी कोशिश होती है कि आपके लिए जो आंसर्स बनाए जाएँ वो पूरी तरह से करेक्ट हो। तो आशा करता हूँ ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you very much for watching this video till the end.